आज महकता ज़ायका में बन रहा है बीमारियों से लड़ने वाला halwa. Hi guys, welcome back to my channel महकता ज़ायका। सुनने में थोड़ा अजीब लग रहा होगा कि halwa और बीमारियों से लड़ने में मदद। ये ऐसा halwa है जो इम्यूनिटी बूस्टर है और आज के पैंडमिक टाइम में बहुत सारी प्रॉब्लम्स चल रही है, तो उनसे लड़ने में आपकी बहुत मदद करेगा। तो चलिए आप और मैं मिलकर बनाते हैं बहुत ही हेल्दी और स्वादिष्ट सा halwa, जो इम्यूनिटी बूस्टर तो है ही और जितना देखने में लाजवाब है उतना खाने में उससे कई गुना ज़्यादा स्वादिष्ट भी है। तो बच्चे भी इसको ज़रूर से खाना पसंद करेंगे। आज जो टाइम चल रहा है सारा दिन कंप्यूटर, कंप्यूटर, लैपटॉप, टीवी तो और मोबाइल, तो उन सब के लिए ये रामबाण है halwa. तो चलिए आप और मैं मिलकर शुरू करते हैं ये halwa बनाना। उसके लिए एक बाउल में हमें खसखस को ले लेना है। खसखस बहुत दिखने में छोटी-छोटी होती है, लेकिन ये छोटी सी खसखस गुणों की खान होती है। आपने बहुत तरह के हलवे बनाकर खाए होंगे, लेकिन ये halwa ज़रूर से आप एक बार ट्राई कीजिएगा। बहुत ही अच्छा ये halwa बनने वाला है। तो खसखस को और बादाम को एक बाउल में निकाल लेंगे। अलग-अलग से निकालना है, दोनों को अलग-अलग हमें निकालना है। बाउल में हमने खसखस और बादाम निकाल ली है। अब हमें क्या करना है, खसखस में हमको पानी डालना है। हमने खसखस में पानी डाल दिया है। बर्तन थोड़ा सा बड़ा लेना है क्योंकि खसखस फूलेगी भी सही। इसे चार से पाँच घंटे भिगो देना है या ओवरनाइट के लिए सोक करके रख देना है। इसी तरह से हम बादाम को भी भिगो देंगे। ये देखिए रात भर में हमारी बादाम भिगो दी थी हमने, भीग गई है। आज मैं आपको बताऊंगी कैसे आसानी से इसके पील्स जो है इसे पील कर सकते हैं। बहुत ही जल्दी इसे पील हो जाएंगे। गर्म पानी में हमने बादाम डाल दी और खसखस का दाना हमारा वेस्ट नहीं होना चाहिए। उसके लिए देखिए क्या किया है मैंने, एक छलनी की हेल्प से छान लिया है। अब सिंक वगैरह में वेस्ट हो जाएगा तो हमें अलग से किसी बर्तन में उसे छान लेना है। अब हम इस भीगी हुई खसखस को इस मिक्सर जार में डाल देंगे। देखिए बिल्कुल भी खसखस हमारी वेस्ट नहीं हुई है, हमने जाली में छान लिया था छलनी में। अब हम इसे पीस लेंगे। तब तक हम पहले बादाम के छिलकों को उतारते हैं। देखिए गर्म पानी में एकदम बॉयल वाटर में डाला था तो कितनी आसानी से हम ये छीला जा रहा है इसका बादाम का छिलका। देखिए एक एक सेकंड में ये छिलका, ये काम आप आसानी से बच्चों को भी दे सकते हैं, वो भी बहुत जल्दी से आपको ये करके दे देंगे। गर्म पानी में भिगोने से बादाम जल्दी से भीग जा, उसका छिलका निकल जाएगा। ये देखिए अब हम खसखस को पीस लेते हैं। बारीक हमें पीसना है, खसखस का पेस्ट बनाना है।
यूँ तो khas khas ka halwa खाली प्लेन khas khas ka halwa बनता है, लेकिन इसमें बादाम जो मिला लेंगे तो उससे स्वाद इसका डबल हो जाएगा। तो आप बादाम के साथ ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। ये खसखस थोड़ी सी दरदरी है अभी भी, एक सेप के आसपास हम इसमें मिल्क ऐड करेंगे। अब हम इसे पीस देंगे। एकदम फाइन पेस्ट बन गया है खसखस का। अब हम भीगी हुई बादाम जो हमने छिलके उतार लिए थे उसे हम इसमें मिक्स कर लेंगे। अब हमें इसे कोर्सली ग्राइंड करना है। इसे पल्स मोड पर चला लें। ये देखिए बादाम दरदरी सी है। अब गैस की फ्लेम ऑन करेंगे हम। उसमें हम रखेंगे घी। यहाँ घी अभी मैंने थोड़ा ही रखा है। अब इसमें हम, यहाँ मेरा नॉनस्टिक पैन है, अदरवाइज़ मैं आपको बताऊंगी कि क्या इसमें करना है। अब ये नॉनस्टिक पैन में मैंने घी गरम हो, होते ही ये खसखस और बादाम का पेस्ट निकाल लिया है। हाँ, तो मैं बता रही थी कि आपको अगर नॉनस्टिक पैन नहीं लेते हैं, कोई भी भारी तले की कढ़ाई लें, जैसे स्टील की कढ़ाई या कोई भी कढ़ाई लेते हैं आप, पीतल की, एल्यूमिनियम की, किसी की कढ़ाई लेते हैं, आपको एल्यूमिनियम या स्टील में जब बनाते हैं तो वो क्या होगा कि खसखस नीचे जाके तले में बिल्कुल चिपक जाएगी। तो आप उस टाइम क्या करिएगा, या तो एक चम्मच उसमें आटा, गेहूं का आटा मिक्स कर दीजिएगा, तो उससे जो भी आप सेकेंगे खसखस तो तले में चिपकेगी नहीं। ये देखिए सेकनी चालू हो गई है खसखस, इसका पानी सारा ड्राई हो चुका है। देखिए कलर एकदम चेंज हो गया है, बिल्कुल गोल्डन सा कलर आने लगा है। इसे इसी स्टेज तक भूनना है। फिर इसमें हम मिल्क ऐड करेंगे। यहाँ हम बिल्कुल लाइट बता रहे हैं, बिना मावा के बता रही हूँ। जब मावा वाला halwa हम खाते हैं तो हैवी हैवी सा लगता है सुबह सुबह जब खा लेते हैं। यहाँ मैंने इसमें मिल्क ऐड किया है, इससे आपका halwa बिल्कुल हैवीनेस नहीं लगेगी। मिल्क के साथ हमारा halwa बन रहा है तो बहुत ही मतलब डाइजेस्ट करने में आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। और एक बार बनाकर आप रख लेंगे तो 10 से 15 दिन तक आप इसको फ्रिज में रख सकते हैं। फिर इस हलवे को रोज़ मॉर्निंग में गर्म करके फिर खा सकते हैं। मिल्क रिड्यूस होने तक इसे हमें उबालना है। इसे जब उबालेंगे तो बीच-बीच में हिलाते जाएं, नहीं तो तले में चिपकने का डर रहता है, तो ये चीज़ ध्यान रखें। और ये देखिए थोड़ा दूध रिड्यूस हो गया है, रिड्यूस होने लगा है दूध।
यहाँ बहुत सारे लोग मावा डाल के भी बनाना प्रेफर करते हैं, लेकिन मावे वाला halwa हम ज़्यादा खा नहीं पाते हैं। और बच्चों को अगर खिलाना है डेली तो उसके हिसाब से ये halwa एकदम बेस्ट है। तो इसको मिल्क में ही बनाएं तो उससे हैवी भी नहीं बनेगा ये halwa. ये देखिए हलवे ने घी छोड़ना चालू कर दिया है। अब यहाँ मैं इसमें बिना चीनी के बना रही हूँ, तो यहाँ मैंने इसमें जागरी पाउडर ऐड किया है। आप चाहें तो इसमें जो मिश्री होती है, धागे वाली मिश्री, उसे भी उसका पाउडर बना के भी आप इसमें मिक्स कर सकते हैं। चीनी भी मिलाते हैं, लेकिन हम हेल्दी बना रहे हैं तो यहाँ मैंने गुड़ का इस्तेमाल किया है। और गुड़ का इस्तेमाल करने से कलर भी इसका बड़ा ही प्यारा आएगा। बिल्कुल खिला खिला सा halwa हमारा बनकर तैयार हो गया है। ठंड के दिनों में शारीरिक के साथ साथ मानसिक सेहत का ख्याल रखना भी बेहद ज़रूरी होता है। इस हलवे की खास बात यह है, आपके शरीर के साथ साथ दिमाग के लिए भी यह फ़ायदेमंद है। यह न केवल आपको स्ट्रेस और डिप्रेशन से बचाता है, बल्कि आपकी दिमागी कैपेसिटी में भी इजाफा करता है, जो कि बच्चों के लिए बहुत ज़रूरी है। इसमें ओमेगा सिक्स फैटी एसिड पाया जाता है, जिससे न केवल शरीर मजबूत होता है बल्कि वज़न भी आपका कंट्रोल में रहेगा। इसमें कैल्शियम के अलावा भरपूर मात्रा में protein, fibre, omega three, manganese, thiamine आदि पोषक तत्व पाए जाते हैं। तो सर्दी में होने वाली समस्याओं से दूर करने के लिए ये बहुत बढ़िया उपाय है। एक तरीके से मेडिसिन है बच्चों के लिए, तो ज़रूर आप बनाएं। पेंडेमिक टाइम पे उनकी आँखों पर और दिमाग पर बहुत ज़्यादा स्ट्रेस पड़ता है, क्योंकि अपना उनको एकेडमिक सारा वर्क उसी पे लैपटॉप पे या मोबाइल पे ही करना होता है। ये मजबूरी तो है ही, तो उनकी आँखों पर स्ट्रेस पड़ता है, दिमाग पर स्ट्रेस पड़ता है। तो खसखस से आपका दिमाग भी बहुत मजबूत होता है और आँखों के लिए बहुत ही ये फ़ायदेमंद है। तो आप ज़रूर से बच्चों को ये ड्राई फ्रूट halwa बनाकर खिलाएं खसखस और बादाम का। और हाँ, जिनको ब्लड प्रेशर की समस्या है वो भी इसे खा सकते हैं, क्योंकि इसमें जो पोटेशियम होता है तो वो आपको ब्लड प्रेशर कंट्रोल करने में हेल्प करता है। तो चलिए, सर्दियाँ ख़त्म होने से पहले आप भी ये हेल्दी halwa बना लीजिए और बीमारियों को दूर भगा लीजिए। तो फिर से मिलते हैं नए वीडियो में नई हेल्दी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप अपना और अपनों का ख्याल रखिए। और हाँ, अगर आज पहली बार चैनल पर आए हो तो साइड में लगी बेल आइकन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर दो, ये बिल्कुल फ्री है। और फिर से मिलते हैं नए वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए।
Stay tuned for new upcoming recipe. Don't forget to hit like, share and subscribe with your friends and family. Take care. Bye bye.